आइफोन 11 एक लिजेंडरी मोबाइल है और काफी ज़्यादा भिकने वाला मोबाइल है और इतना ज़्यादा भिका है ये मोबाइल की मेरे दोस्तों के पास भी आइफोन 11 है क्योशन ये बनता है कि 2022 के अंदर भी क्या आइफोन 11 वर्ट एट रहेगा या नहीं रहेगा सेकिंड हैंड लेना चाहिए या न्यू लेना चाहिए या फिर कितने तक का मिल जाये जो की एकदम सही बर्जट रहेगा है फिर वेल्यू फोर मनी रहेगा इस बार विशाल ने नया मोबाइल खरीदा था 28,000 रुपे में सेकिंड हेड उसको आइफोन 11 मिल गया जो की काफी सही कंडिशन में था मैंने उसको चलाया उसके कुछ फोटो सेंपल्स लिए जो मैं आप लोगों के शार करूंगा साथ ही में उसकी परफोर्फोर्मस के वर में इनका मुकाबला है अभी तक कोई भी नहीं कर सकता पता नहीं एपल कॉन से काले जादू करता है इस मोबाइल के ओपर बाइस सबसे ज्यादा बेस्ट फोटो देखनों को मिलती है मैं तो सोच रहा था दा डीएस लार को छोड़ देते और आइफोन 11 ले लेता हूं ताकि उ अल्टरा वाइड केमरा आता है वह बारा में का परिसल देखनों को मिलता है यह कुछ फोटो समने नोर्मल डेलाइट के अंदर लिए है उसी टाइम पर हमारे पास समसिंग गलेक्सी एस 10 प्लस भी हमारे पास था तो मैंने कमपेरीजन के लिए दोनों से एक ही फोटो क्लिक क्लोज में लेकि फिर अगर फोटो क्लिक करो तो नेक्स लेवल आती है यह से लगता है डियस लाज से लिए है तो बेक्राउंड के अंदर जो बलर देखने हो मिलता हूँ बहुत तगड़ा देखने हो मिलता है और वीडियो रिकोडिंग यार मेरे पास है नहीं बाट बहु अपने घर पर तब आपको अपना मोबाइल वापी चार्ज करना ही पड़ेगा उस टाइम पे छे साथ परसें बेटरी ही बचती है नोर्मल यूसेज के साथ और थोड़ा वह पब जी खेल लेते हैं लोग तो एक नोर्मल यूजर के लिए डेफिनिटली काफी तगड़ा है तो मैंने पब जी खेल के देखा उसके अंदर तो अराम से ये तीन गंटे अराम से निकाल देता है जब हम भार बेटके पब जी खेल रहे थे तब इसकी बेटरी काफी जादा ड्रेन हो रही थी जब मैं थोड़ा धूप में बेटे वे थे और जैसे हम एसी रूम में गए और वहां पर हम जब पब जी खेल रहते तब उसकी बेटरी काफी जादा धेले डाउन हुई आइफोन 11 के स्पीकर काफी लोगों को नहीं पसंद आए आप लोगों ने अगर रिव्यू देख्या हूँ तो आप लोगों को समझ में आया होगा लेकिन मैं एक एंड्रोइड अधा और एंड्रोइड यूजर से जब मैं आइफोन पर स्वीच किया मुझे कोई प्रोब्लम देखने को नहीं मिले गों मुझे ज्यादा बढ़िया ही स्पीकर देखने को मिले तो मुझे पसनली काफी अच्छे लगे अपनी पसंद होती है कि लियर थे लाउड थे काफी 11 की स्क्रीन को फिल किया तब मुझे कोई ज्यादा डिफ्रेंज देखने को नहीं मिला जबकि उसकी डिस्प्ले फूल एच्डी भी नहीं है और नहीं उसकी 90 हर्स या 120 हर्स है 60 हर्स की IPS पैनल एक नॉर्मल पैनल देखने को मिलता है बट फिल भी एपल ने बहुत तगड़ मेरा लगो अगर आप लोगों ने खरीद लिया है तो कोई बुरी बात नहीं है डेफिनेटल आप खरीच सकते हैं तो बी ओनेस्ट क्या आपके 5G काम आ रहा है क्योंकि 5G है नियुर्पी फिलाल जो लीक साही हुए उसके अकोडिंग 5G दो ठाई साल और पिछे चला गया है कोई ज्यादा डिफ्रेंस है निउस के अंदर और आपको यहां पर एक फिजिकल सिम का ओप्शन देखने को मिलता है और एक एसीम का ओप्शन देखने मिलता है इसीम तो भूल जाओ मैं तो यूज नहीं करता और फिर बहुत जंजट होता है एंडरोइड में सिफ्ट करने क तो इस मोबाइल के अंदर आप फिजिकल सिब एक ही लगा पाऊगे और एक आपको एसीम लेनी पड़ीगी इस मोबाइल के अंदर एक ही डिफ्रेंस आइफोन 12 और 13 से वह है कर्व इस मोबाइल के जो साहिट साहिए कर्वर देखने हो मिलते हैं जिसके वचे से जो मैंने है फिल किया हैंड फिल वह कापी अचाता है लेकिन आइफोन 12 या जुदा बड़ी अलगता है मेरी आदत है हेड़फोन लगा के फिली गेम खेलने की जब मैंने पब जी खेल रहा था तब मैंने ट्राइक किया 3.5 mm jack घुजाने का फिर में पता चला इस मोबाइल के अंदर 3.5 नहीं है आपको थोड़े से कनवेटर वनवेटर का जंजट लेना पड़ेगा और इस मोबाइल की सबसे ज्यादा बड़ी चीज जो नोटिस करने को मिलती है वह बड़ी बड़ी बेजल्स लिट्रेली मतलब एक फ्लेक्सिक मोबाइल के अंदर इतनी ज्यादा बड़ी लेते हैं तब उसकी बड़े बड़े बेजस दिखाई देते हैं तो खून चल जाता बाई बड़ वह एक दो दिन में आपको आदत पड़ जाती है क्योंकि बहुत शांदार मोबाइल हो अगर आप लोग लोग को बहुत धान से मोबाइल लेना पड़ेगा क्योंकि आइफो इसके साथ आई-पी डेटिंग भी चली जाती है और बहुत जादा इश्यू होते हैं और वह मजा भी नहीं आता डिस्प्ले के अंदर कभी एक चीज और रहाद रखना कि 64GB वाला वेरियंट जो होता है उसे सो समझके खरीदना बहुत कम होता है अंड्रोड में बहुत ज्यादा अच्छा आप मेनेज कर लेते हो लेकिन एपल की जो एप्लिकेशन से होते हो वह बहुत ज्यादा डाटा है और बहुत ज्यादा श्ट दिखने में थोड़ा अलग किया गया है वाकि ऐसे सच कुछ ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं देखनों को मिलते क्योंकि मैं आइफोन 13 भी चला है आइफोन 12 और 11 के अंट ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है आइफोन 12 और 13 में काफी डिफरेंस है आइफोन 11 आपको 60 fps कॉ बहुत नेक्स लेवल का जायर होता है अगर आप एक बज़ेट एंड्रोइट मोबाइल या फिर आइफोन के पहले वाले मोबाइल से डाइरेक्ट आइफोन 11 को मिलेगा आइफोन की बिल्ट काफी तगडिय थी मुझे पसनली काफी एचे लगती आइफोन की बिल्ट क्योंकि ब्लस पॉइंट भी एक प्यलेवी एक परसेंट भी डाउंत नही होता मुझे नहीं पता क्यों जितना हीट îlling को आप लोगों को पसंद आया होगा हम मिलते हैं आप से अगले बहले वीडियो में तब तक लिए हिंद बंदे मातर्याम और लव यू अल्गे जो मैंने खुद में पसंद पर्फूम आप बीडियो में गो युद में जो मैंने ख्या हुआ हुआ होगा होगोग कि अभियोच जो रहुआ हैं लुद में अल्गे से घां जो